लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइटिन को प्रेस करें करें अल्ट्रा चैनल्स करें आइब मुदक्राइब अल्ट्रा चैनल्स के लिए आइब करें अल्सक्राइब करें और राइब कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल कर दो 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 komt banyak एंग कि फुर संगम कर दो कर दो को, कर दो कर दो एक पिशेश सुचना, अभी-अभी समाचार मिले है कि आर्थर जोड जेल से एक भुखार कैदी जिसका नाम राकेश राय है, जेल तोड़कर फरार हो गया है, उसके पास इस पेकर का चुराया हुआ रिवालवर भी है, किसी भी व्यक्ति को उस शक्त के बारे में कोई भी जा करें, ठन्यवाद, सुचे ना समावी, इससे पहले तुमारे मुझ से निकली हुई चीक, तुमारी जिंदेगी की आगरी इंचेकी बन जाए, इस चीक को अपने सीने में दफ़न कर लो, मुझे पता है, अभी तुम मुझे टीवी पर देख चुकी हो, जरा भी होश्यारी की गोली आरपार हो जाएगी, मैं कुछ देर या रहूँगा, फिर चला जाऊँगा, ठीक है, अब मेरे सवालों का जवाब तुमें इस तरह देना है, कि सिर्फ मैं सुन सको, दिवारों और तरवाजों तक तुमारे आवाज नहीं पहुँचनी चाहिए, घर में कोन कोन है, इ इतने बड़े घर में कोई नहीं, मुझसे जुट बोल रही हूँ, बहुत कम लोग जुट बोलने की हिमत करते हैं, तुमारे पती कहा है, वो एक ज़गोई काम से मतरास के हैं, तीन-चार दिन बाद लोटेंगे, कोई हुश्यारी करने की कोशिश मत करना, समझे, पुलिस आ गई है, उन्हें भार से डाल देना, ज्यादा चालाग बनने की कोशिश की, तो आइल शूट यूँ, ओके, मैं यहाँ छुपता हूँ, यह, यह क्या है, पहले तुम छुप जाओ, मैं बाद में बताती हूँ, मिसिस केशव नारंग, जी, मुझे आपसे बहुत ही जरूरी बात करनी है, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, आए, रेखिये, थैंकिये, कहिए, क्या बात है, I am sorry, मिसिस नारंग, एक, बुरी खबर है, आपकी बती जिस प्लेन में मदराज जा रहे थी, वो क्रेश होकर मदराज के समंदर में डूप गया, नहीं, एक भी पेसेंजर ने कचे, मिसिस नारंग, किमत से काम लीजी, प्लीज, जिस के वेसे काम लेति काम अपक्ष्ण में में इसाजर बुरी प्लाजे, कि कथ्यू़, दो जो को याजारे गलात वैंकि में थात्प जो बत्राम, मापक क करें रहें कवाया जाओ, ऑले ऑृटर ने था जो जो बत्रा है, आपको फोन पर देने की बहुत कुछी है, अगर आपका फोन लगाता रहेंगे, चाता रहा है, यहां आकर पता चला कि फोन पर रिसीवर ठीक से रखा नहीं है, लगता है रात कोई आपको डिस्टर्ब न करेंगे, इसलिए आप रिसीवर नीचे रख देंगे, एनिवे, मैं चलता है, मिस्स नरंग, आप इस समय घर में अकेली, अपना ख्याल रखिये, ओके? यह सब क्या है? यह यह लाश किसकी है? यह लाश मेरे पती की है. तुम्हारे पती की? हाँ, यह खून मैंने किया है. तुमने? मैंने. लेकिन इंस्पेक्टर तो वो प्लेन क्रेश. एक लंबी कहानी है. लगता है, लगता है मैं गलत जगा गया. अब मैं यहाँ एक मिनिट भी नहीं रूख सकता. पुलीस तुम्हें ढून रही है. तुम कहां हो, यह सिर्फ मैं जानती हूँ. और यह खून मैंने किया है, यह सिर्फ तुम जानते हूँ. तुम कहना क्या चाहती हूँ? मैं ये चाहती हूँ के तुम मेरी मदद करो मैं तुमारी क्या मदद कर सकता हूँ? मैं तो यहां से भार भी नहीं निकल सकता देखो, पुलीस के रिकॉर्ड के मुताबिक मेरे पती की मौत मद्रयास जाने वाली प्लेन क्राश में हुई है तो? अगर हम इस लाज को अभी ठिकाने लगा दे तो इस केस हमेशा के लिए बंद हो जाएगा इसमें अगर तुम मेरी मदद करो तो तुम कुछ दिन यहां रुख सकते हो यह जगा तुम्हाई लिए सेफ है क्या सोच रहे हो? हमाई पस वक्त नहीं है मैं कपड़े बदलना चाहूँगा उपर मेरे बेडरूम में अलमारी है उसमें उनकी कपड़े है जाकर बदल लो क्या सकते है काड़ी कहा है पाड़े तुम्हें चलाने आती है ठीक चलो उसमेड इख है अ बढंनल नहाज दोड़ा है गजय जजा लाल गसकता है पुलीस ने नाकाबंदी की हुई है पुलीस ने नाकाबंदी की हुई है पुलीस ने नाकाबंदी की हुई है पुलीस ने नाकाबंदी मुझे आपके गाड़ी की तलाशी लेने पड़ेगे पुलीस ने नाकाबंदी की हुई है हुई है हम लोग को देखके वह गाड़ी पीछे से वापस जा रही है माडम आप जाइए जलो सब लोग बैटो जीप में उस गाड़ी का पीछा करो हुई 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 ह कि दो बाल में, दो, खिर भाल जो, जो. कर दो कर दो कर दो कर दो भाल क्यों किया कि आश्या तुम चुप क्यों हो ऑरत मर जाती है पर पति पर कभी हाथ नहीं उठाती वह कौन सी वज़ती जो तुमने कलेजेबर पत्थर रखकर अपने पतिगा खुन कर दिया चादी से पहले मैं अवीनाश से प्याय करती थी अरे रोको रोको मेरा घर पीछे रह गया मैं तो चाहता हूं कि सारी दुनिया ही पीछे रह जाए और अम इसी तरह एक दूसरे में खोकर प्यार कर सफर तह करते रहें सफर तह करने के लिए सिर्फ प्यार नहीं एक और चीज़ भी बहुत जरूगी है वो कि नौकरी नौकरी धर टेरी इतने बड़िया रोमांटिक मौसम में तुम्हें ये नौकरी की याद कहां से आ गई मिस्टर मैं तुम्हें याद दिलाना चाहती हूं कि कल नौकरी के सिलसले में मुझे एक इंटिव्यू देने जाना है इसलिए कल हम नहीं मिल सकेंगे और यहां याद आया कल तो मैंने भी ऑफिसे छुटी ले रखी है क्योंकि मुझे शूटी की सिलसले में फोटो खीचने जाना है तुम देखना आशा एक दिन में दुनिया का सबसे बड़ा फोटोग्राफर बनुगा मेरे पास खूब सारे दौलत होगी पंगला होगा कार होगी और चलिए अभिनास तक्रेट अपनी साइकल का पंग्चर बनवाईए और ये लीजे अपनी छटी इसे तुम ही ले जाए क्योंकि मैं नहीं चाहता कि बारिश की बूंदें तुम्हारे बढ़न को चुने क्योंकि तुम से प्यार करने का अधिकार सिर्फ मुझे है और हमेशा पाई भाई चलो बिटा पंचर दवाई अधिकर प्रिफ मेरी काड़ी के वाइपर काम नहीं कर रहे है मैं मॉपी चाहता हूँ कोई बात है आपको ज़्यादा चोट तू नहीं हाई आईए मैं आपको आपके घर तक छोड़ देता हूँ आपकी छत्री तो तूट गई एक मेंट रुकी ये लिजे आप ये ले जाएए इसे फेक दीजे ये तो अब रेपेर भी नहीं हो सकती देखे आप मेरी छत्री ले जाएए पारिश में भीकर तो आपको जुकाम भी हो जाएगा हम गरीबों को मौसम की सक्षियां जिलना आता है हवाएं तुझ से लिपट कर नशीली हो रही है अटाएं प्यास अपनी उचाने तुछ पर परस रही है लिबास तुम से लिपट कर कहीं गुम हो गय है तुम हमारे हो न हो पर हम तुमारे हो गए कर शाएं तुमार्य मौसमार्य shंपđ का मौसमार्य मौसमार्य हुएएएए बैठिये परमाईए सर मैं आपके इस्क्यूज मी सर आपके हैटलक्स तीनानाजी की बेटी हूँ मेरा नाम आशा है यह मेरे सर्टिफिकेट है तीनानाजी आज ओफिस ने आए वह घर पर है उनकी तबियत ठीक नहीं है तबियत तो आपकी भी ठीक नहीं है जी हाँ मैडम मैं मिस आशा को अपना पर्सनल सेकर्टी अपॉइंट कर रहा हूँ आप इनका अपॉइंट में लेटर टाइप तरवा कर ले आएए जी हाँ और दो चाय बिजवादी जी यह सर आपने इंटर्व्यू ले बिना है एपॉइंट लेटर इंटर्व्यू तो आपकी छींकों ने दे दिया आपकी बात माना मेरी जूची है सर अगर मेरी छती लेली होती तो यह हाल नहीं होता आप ठीक कह रहें सर अशा अगर मैं कोई मश्वरा दूंगा तो कबूल करोगी कल तक आप अजनभी थे अब मेरे बॉस हैं आपकी बात माना मेरी जूची है सर छैनली जी क्रेंक यूची ओठ शवार जेकना को आप रहेंने पीजिये? मैं साफ कर लूंगी जरा संभल कर पिया कि जिए गरम चाय से जिसम पर दाग भी पड़ सकते हैं आइंदा ख्याल रख हूं जिए ये रहा आपका अपॉइंटमेंट लेटर आप कल से ओफिस जॉइन कर सकती है और ये रही आपकी पाई चाड़ नभी आज बस और कल नहीं तुम्हारा जवाब के तुम ला जवाब हो कलियों को जो सर्मा दे तुम वो शवाब हो मेरी नजर तो बस ये देख रही है चकी नहीं गई जो अब तक तुम वो शराब हो मालिक आपने मुझे बुलाया कि क्या बात है दीनानार जबते आशा ने आफिस जोएंड किया है तुम कुछ ज्यादा ही छुट्टियां करने लगे हो साहब मकान पुराना हो जाए तुछ तो टपक नहीं लगे है और फिर उस पर जवान बेटी का बोज़ हो तो उसके तूटने का डर भी लगा ही रहता है कोई लड़का तराश किया आशा के लिए सोचा था बिटिया को नौकरी मिल गई है तो कोई अच्छा सा रिष्टा भी मिल जाएगा मगर मगर क्या आँखों का जाला ऑपरेशन के बिना करता नहीं और बिटिया का डोला धन के बिना उखता नहीं पड़ी पेशर्मी से कह रहा हूं मालिक अब तो वो खुद ही किसी सिल्लाव मेरिश कर ले तो अच्छा है कहां से लाओंगा मैं इतना दहेज अगर तुम्हें बिना दहेज के जवान उबसूरत लंबा चोड़ा करोड़ पती दामाद मिल जाए तो पगड़ी बनाकर सर पर रखूंगा उसके जूती बनकर पैर चुमूंगा उसके लेकिन वो लड़का है कौन मालिक लड़का तुम्हारे सामने है अगर तुम आशा की शादी मुझ से करोगे तो तुम्हारा बुड़ापा अराम से कर जाएगा आपने मेरी चिंता दूर ने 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 तिनाना जी ये अधिकार तो मेरा है नी मलिक तसुर है आप चाहिए तैयारी कीजिए शादी बड़े दूमधाम से होगी नहीं मैं मिस्टर केशब से चादी नहीं करूँ क्या बक्वास करती है तेरा दिमाग खराब हो गया है क्या मेरा दिमाग खराब हो गया है मैं पागल हो गया अगर आपको मिस्टर केशव सिर्फ इसलिए अच्छे लग रहे हैं कि वो कोई दहज नहीं मांग रहे है तो एक लड़का और भी है जो मुझे इस घर से सिर्फ दो कपड़ों में दुलहन बना कर ले जा सकता है कौन है वो? उसका नाम अविनाश है हमें एक साथ जीने मरने का फैसला कर चुके है बेटी प्यार और शादी तो अलग अलग बाती है जो सुक तुमें केशव दे सकता है वो अविनाश नहीं दे सकता मुझे उस पर पूरा भरोसा है वो मुझे कभी दुखी नहीं रख सकता ठीक है बेटी अगर तु इसी में खुश है तो मैं आज ही जाकर मालिक को इंकार कर देता हूँ ज्यादा ज्यादा वो क्या करेंगे मुझे नौकरी से निकाल देंगे न मैं कोई और काम करके जिंदी की गुजार लूँगा मैं तुझे दुखी नहीं करूँगा बेटी मैं आज ही अविनाश से मिलना चाहिए माँ नहीं आशा मैं अभी शादी करने की सोच भी नहीं सकता अविनाश मेरी शादी की फिकर में मेरे बाबुजी उमर से पहले ही बुड़े होते जा रहे हैं मैं तुम्हारी खुशी के लिए कुछ भी कर सकता हूँ अपनी जान भी दे सकता हूँ मगर मैं शादी नहीं कर सकता हूँ मैं मुझबूर हूँ आशा आखिर ऐसी कौन सी मजबूरी है तो मेरी मजबूरी चाहती होना तो सुनो मेरी बेहन एक लड़के से प्यार करती है और वो शादी से पहले ही मा बनने वाली है लड़के के माबाब अपने बेगे का पाप छुपाने के लिए तहेच में पांच लाख रुपए मांग रहे हैं और मुझे मुझे किसी भी हालत में पांच लाख रुपयों का बंदवस करना है क्योंकि इस पाप की भागिदार मेरी बेहन भी है अब तुम ही पता हो आशा ऐसी हालत में मैं शादी कैसे कर सकता हूँ अगर मैं केशव से शादी नहीं करती तो वो बाबुजी को नौकरी से निकाल देगा तुम अगर मुझसे शादी करोगे तो तुम्हारी बेहन की जिंदगी भरबाद हो जाएगी आशा हम सरफ अपने लिए जन में ही लेते हम पर हमारे अपनों का भी अधिकार होता है तुम तुम अपने बाबुजी के बढ़ाबे का साहरा बन कर जीओ और मैं अपने भाई होने का फर्ज दिमाता हूँ इसका मतलब है जिंदगी की हकीकत पर हमें अपना प्याय खुरबान करना पड़ेगा आशा जंदगी के किसी भी नाजक मोड़ पर अबर तुम्ही मेरी मेरी मदद की जरूत पड़े तो मुझे जरूर याद कर लेना लेकिन लेकिन भगवान के लिए मुझे मुझे कभी कलत में समझना आशा झाल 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 अभर झाल तुम्ही खुर्स निए खुलाब तम्हारे होच्तो को लल चाईन right कि शupनाम की बून को सिब का मोटी ना बनाईए मैं जानती हूं मैं क्या हूं ये तो आपका है मेरे माता-पता mom आपने उनका पोज रलका कर दिया मैं तो उनका है सब मानता हूं जो नहीं चांद का डुकडा मेरे हवाले कर दिया आपके उचे खैलात को सुनकर मुझ में इतनी हिम्मत आ गई है कि जो बात मैं आपसे कहना चाहती हूँ वो कह दूँ तुम जो कहना चाहती हूँ मैं सारी रात तुम्हे सुन सकता हूँ सारी रात तुम्हे देखा दूँ मैं नहीं चाहती कि हमारे पीच कोई भी बात राज बनकर छुपी रहे और रास खुलने पर आपको इस चान के टुकरे पर दाग नजर आए तुम्हें जो कहना है बेधड़क कहते मैं बहुत बड़े दिल का मालिक हूँ बोलो गवराओ मत मैं शादी से पहले एक लगके से प्यार करते हूँ लेकिन आपके साथ साथ फेरी लेते ही मैंने उसे अपनी सोच से बहुत दूर निकाल दिया अब मेरी सोच, मेरे सबसे, मेरी सांसों के मालिक आप हैं और मरते दम तक सिफ आप ही रहेंगे कहां जा गए कल हनीमून पर जाना है मैं एक पोन करके आता हूँ हलो आशा आपकी तारेश मेरे नाम अविनाश है मैं और आशा कॉलेज में अच्छे दोस्ते मीट मार हस्बन मिस्टर केशव नारंग अलो आपसे मिलके बहुत खुशी गई आई आप लोगों का एक फोटो की ना एक मिनिट आप ऐसे हैं मैं रहा हुआ हजबन वाइफ वाला फोटोग्राफ है कुछ बढ़ीयास होना चाहिए थैंक यू वेरी माच ये फोटो में आपके घर पहुचवा दूगा आये लंच साथ करते हैं दरसल मैं यहां एक शूटिंग इस लिसले में फोटो खिशने आता हूँ और जल्दी मुझे लोकेशन बस पहुचना है बाइद ओवे आप लोग ठहरे कहा हूँ है में सी उतर्ड़ हरे मैं बेवे ठहरा हूँ हूँ रूम नमर 404 में अगर वक्त मिला तो इनर एक साथ करते है नाइस मिली बाइ आशा मैं जए चेंज करके आता हूँ है आशा जी यह बही अविनाश है जिसम्दों प्यारि करती थी प्यारि करती थी अब मेरा उसके साथ कोई संबन नहीं क्यों क्या बात है नहीं कुछ नहीं ज़र एक पैक बनाओ नहीं कुछ नहीं कि फेश्व हलो अबीनाश कोली ने अपना काम कर दिया है सुबा तक होश नहीं आएगा आप तुम रूम नमर चाज़ो चार्सो चार में आजाओ गज़ा है? अभी नाज़ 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 जा इस दूँ अश्य दूश्य अवसर तिमसे पने के थर्म रहा हूने नाज़ तुम्हें पाने की तमन्ना आज मेरे दिल में जिन्दा है क्यों नहीं होगी तुम्हें पती जो ऐसा मिला है जब उसे मेने पहली बार तुम्हारे साथ लेगा तो ऐसा लगा जैसे चांद पर ग्रहन लगया हूँ छोड़ो उसे नहीं, यह नहीं हो सकता क्या हुआ, क्या नहीं हो सकता कुछ नहीं मेरी तवेट ठीक नहीं है तुम समान बांदो, हम अभी वापस लेंगे आजाओ, बसंपी हटो, छोड़ो अरे, यह अच्छानक तो का का हुई गवार कहीं मेरे पती को पता चल गया तो अरे बगली, तू आउरत है कवनों तीजोरी नहीं क्योकरा में से कितना माल चोरु हुए गवा पता चल जाई मुझे डर लग रहा है कहीं मालिक आ गए तो मालिक, अरे उतो मालकन के साथ उता केते हैं हिंदी मा हाँ, चान पर सहज चाटने गए है दस दिन का कह के गए है इस दिन से पहले भला काएंगे चल आए, हम लोग आपन हनीमून मना वल चाहिए अरे, आपका भई मालिक मालिक, अरे मालिक के साथ भी दो रचत करेगा अर्याओ मालिक इसका नियाद आओं क्या गया तूने इसे अपने जाल में पदा लिया बोल तुझे किसी दूसरे की बीवी को पतिता बनाने की हिम्मत कैसे हुई यह क्यों नहीं सोचा के तेरे साथ भी ऐसा हो सकता है तेरी बीवी भी किसी और के साथ भाग सकती है तब तेरे दिल पर क्या गुद्रेगी रुख जाए मालिक यह खुदी मेरे पास आई थी यह खुदी मेरे पास आई थी यह खुदी मेरे पास आई थी अजाए मेरे पास आई थी यह वह नमस्ते, नमस्ते, पर यह कैसे आना हुआ, वो आशा को देखे बहुत दिन हो गए थे ना इसलिए, चादी से पहले वो बरसों तुम लोगों के साथ थी, तब देख देखकर दिल नहीं बराता क्या, अवलाद के प्यार से कभी किसी का दिल बता है क्या, खोली आ रही है, अगर आप कहे तो कुछ दिनों के लिए आशा को अपने साथ ले जाए, कुछ दिन के लिए क्यों, हमेशा के लिए ले जाओ, और जी भर कर तोहर मनाओ, क्या बात, आशा से कोई भूल हो गई है क्या, मापस नहीं आएगी, मा, बाबु जी, मुझे यहां से ले चल दे, यहां मेरा दम खुट रहा है, क्या बात है बेटी, इसने जरूर कोई गलती की होगी, मैंने कोई गलती नहीं, यह पता नहीं क्यों मुझ से, तामाज जी पागल नहीं है, जो यूही नाराज हो जाए, क्य मापस जी भी मुझे से खत्राने लगे थे, कि कहीं मैं फिर से उन पर बोज ना बन जाओ, इसलिए, उन्होंने भी मुझे ही दोशी ठेराया, कोई सहारा ना पागल, कुछ दिनों के बाद, मैंने अभीनाश से मिलने का फैसला किया, आशा तुम नहीं जानती कि औरत के मामले में मर्द कितना तंग दिल होता है, अंगारों पर लोटने लगता है, जब उसे मालू पड़ता है कि शादी के पहले या शादी के बाद, उसकी बीवी का किसी के साथ अफैर था, अगर तुम उस दिन चुप रहती, तो कुछ भी न अगर तुम कहो तो, मैं किश्व को समझाने की कुषिश करूँ, सिर्फ तुम्हारे बारे में सुनकर, वो शक की चिंगारी में निपता हुआ बुरी तरह से लग रहा है, तुम्हें सामने देखकर तो ज्वाला मुखी किसा फट पड़ेगा, फिर तो तुम्हें अपी गलत उसे कि उसके दमाग से शक्का जहर ही निकल जाए, वो भूल जाए कि उसके दामन पर लगे वे फूल को कभी किसे में प्यार बड़ी नज़रों से देखा भी गा, मुझे उनके खुस्ते से बहुत तर लगता है अविनाश, शेर के पिंजर में फसने के बाद, सिर्फ दो र नाम के लिए कितने पैसे हुए भाई साथ? 75 आज अगर जल्दी वापस नहीं आता है तो शायद बहुत देर हो जाती है आप ठके हारे होंगे, मैं आपके लिए अभी गर्मा गर्म चाय बना के लाती हूँ चाय तू क्या समझती है तू मुझे बेवस्त बलाएगी जाती है अपने यार से मिलने और मेरे सामने सब्सक्राइब का नाटक खती है मेरे साथ विश्वास घात किया है तू मैंने कोई हिश्वास चाह नहीं किया आज बहुत हो के पास विश्वास कीजिए, मैंने आपको कोई रोका नहीं दिया मैं जब जामताओं तू में जाना नाटक पुष्वास चाहिं आज से तुष भर के बहार नहीं जाएगी समझी आजए अगर आप क्या होते क्या है अजय कर दिया, बिंजरें में बंद बंजी करें, कुछ कर भी तो नहीं सकती थी, बस चुप चाप, उनका हर जुन से जा रहे हैं मैं जब भी शराफ़ीता हूँ, और जो कुछ बुलाने की कोशिश करता हूँ, वो और याद आता है आशा, तुम मेरी पत्नी हो ना, मुझे प्यार करती हो ना, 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 तुम मुझे प्यार नहीं करती हो अगर तुम सच मुझे से प्यार करती हो, तो आओ, आद दो आज हम सुहाग रात मनाएंगे, नए डंग से सबसे पहले तुम हेके करके अपने कपड़े उतार अले, मुझे से शरम कैसी मैं तो तुम्हारा पती हूँ, तुम्हारे जिस्म के एक-एक अंग पर मेरा अधिकार है उतारो कपड़े, मेरे सामने कपड़े नहीं उतारोगी तो के सामने उतारोगी की? उतारो! उतारो! कि प्रूण बेलाज भूल भूल कि यूल कि वे यूल मेरे बाजाओ कि वे यूल बैड़ जो इसके पीने से सब दुख दूर हो जाते है लेड़ पीओ अरे तो कम से कम इससे स्नान तो कर लो फेल जबराओ ने मैं तुमें चलाऊंगा ने तरफ कड़ पाऊंगा अरे तरफ करें गई इसी तरह अपने गुस्से की आग में वो मुझे चलाता रहा थुम्हें एसे नए नए तरीके मुझे आजमाता रहा जो मैं तुम से कहती है आज सुबह जब मुझे पता चला कि बिजनिस के सिलसले में वो मदरास चा रहा है तो मैंने एक फैसला किया मुझे तलाक चाहिए इन सारे दुखों से चुटकारा पाने का इसके इलावा मेरे पास और कोई रास्पा नहीं अच्छी तरह से सोच लो आशा चल बाजी में किये फैसले जिंदेगी बरबाद भी करते हैं कहीं सनाओ के बाद में तुम्हें परिस्ताना मरें बाद में मर जाना भी पड़े तो मुझे मंजूर है मगर उस राक्षास के हाथों रोजाना जखनी होकर मुझे जीना मंजूर नहीं जो हसते हुए धीरे धीरे खून पीता रहता है अगर तुमने मेरी मदद नहीं की तो मैं अपनी जान देदू भी नहीं आशा ऐसा मत करना तुम भले ही मेरी हुकर ना रहो जहां रहो दोखा मेरे साथ दोखा तुझे मालूम था कि मेरे जाते ही तो अपने याद नहीं कि मेरी पत्ती के साथ रहा है कि मेरी पत्ती के साथ कि मेरी पत्ती के साथ अ काधक दो लगी है हालौ वोभी हुआ, कि मेरी है के इस फके ताथ है अ युआ हेतस हो 淋 प्रवार पुलीच और जैसे ही चाकू मेरे हाथ में आया के किये हुए सारे जल्म मेरी आखों के सामने आ गए और जब मुझे तलाश करता हुआ वो मेरे पास आया तो मैंने पूरी ताकत से चाकू उसके गले में घौप दिया केशव के मरने के बाद अगर अविनाश पुलीस को लेकर वापत आ जाता तो तो मैं कह देती के खून मैंने किया है मगर वो वापस नहीं लोटा जबकि पुलीस टेशन यहां से थोड़ी दूर है पन्रा बीस मिनत इंतिदार किया मगर जब वो नहीं आया तो मैंने केशव की लाज छुपा दी और फर्ष पर फैला हुआ खून साफ कर दिया बहुत अच्छा किया तुमने केशव का कून गर कर के कानुसरी जो तुमें सथा मिल दी से बड़ी सजा तुमें केशव मरने से पहले दे चुका था कितनी अजीब बात है तुमें जूर्म करने से पहले सथा मिली और मुझे जूर्म न करने की तुम जेल क्यों गए पहले तुम पर जो गुजरी है उसका बोच अपने दिल से हटाने की कोशिच करो फिर मेरी कानी सुन लेना सुबह होने में देर है तुम आराम कर लो न चाहते हुए भी लोगों के सामने इस सुबह तुमें अपने पती का शोग मनाना पड़ेगा आर। अरे कहा है केश्व वहां तो कोई भी नहीं है अच्छा केश्व को अपने दिमाग से निकालो वरना तुम पागल हो जाओगी संभालो अपने आपको ओके अरे मेरी चांदी उठो ना अरे उठो ना क्या बाद है क्यों परिशन कर दे हो देखो आज बाजू के बंगले से फिर चिखने के आवाद आ रही है वहां टीवी पे जी और रशो चल रहा होगा मुझे सोने दो लगता है केश्व नारंग आज पिर अपनी दिल को बीट रहा है तुम कहो तो मैं पुलिस को फोन कर दो तुम्हे तो और काम है कि नहीं ना खुद सोते हो ना मुझे सोने देते हो मुश्किल सकता सुने सपने में आया था तारी सपने का सत्य नाश कर दिया अब को जाओ वरना मैं तुम्हें पिटूंगी आहा सुने सेक्टी तुमको और क्या सिखाएगा आप तो जाओ चुताओं जाओ आप जाओ पिर मेरी बश्ची मेरी बश्ची भी आख़िया घर आया पेपर वाले पेपर देखे जा इसाब लो चाहे लो अब समझ में आया के रात भर चिखने चिलानी के आवाजे क्यों आ रही है क्यों? पाजुवाला केशन उना रहे गाए ना वो प्लेन एक्षिट में माला गया क्या? मैं जरा उनके घर जाकर आता हूं ये चाहे तो पिलो मैं आकर पिऊंगा ये प्लेन ये पेपा लखो क्यों आकर आता हूं क्यों आकर आता हूं कल राट जाने पर एक्षिट राच होगे कित बड़सू रवालो मिस्स नर्ण आप मैं केशव का दोस्त अशुक हूँ मुझे अब तक विश्वास नहीं हो रहा कि केशव इस दुनिया में नहीं दा न्यूस मिलते ही पहला प्लेइन बगड़कर आरा हूँ आप बेठी मैं देखा हूँ हलो हलो क्या मैं आशे से बात कर सकता हूँ उनके हस्वन की डेथ हो गई है क्या डेथ हो गई इसलिए इस वक्त वो फोन पर नहीं आ सकती अगर वो तो देखे आप प्लीज उनसे मेरा नाम दीजिए तो वो ज़रूर फोन पर आजाएंगी मेरा नाम अभिनाश है तुम कहां से बोल रहे हैं देखे मैं समय महात्मा गादी हॉस्पिटल के वार्ड नमर 16 से बोल रहा हूँ मज़े आप कोन बोल रहे हैं और आशा कैसी है मेरा नाम अशोक है तुम्हारे सवालों का जवाब देने में हॉस्पिटल आ रहा हूँ और जब तक मैं वहां नहीं आ जाता हूँ तुम किसी से कुछ मत कहना हूँ अब फोन रखो रखो फोन हाँ हाँ न्यूज सही है मैं आज ही दिली से आया हूँ परसे नीचे से बाहर बाहर से दिल लगाने जाए विस्टर अविनाश यह साब आख से मिलने आये हैं आप अविनाश मेरा नाम अशोक है फोन पर तुम्हारी मुझसे ही बात हुई थी कल राब तुम्हारे जाने के बाद जब मैं केशो के घर पहुंचा तो आशा केशो का खुन कर चुकी थी यहां आशा केशो का खुन कर दिया हां अपनी जान बचाने के लिए उसके पास दूसरा कोई रास्ता नहीं था बगर अब आशा का क्या होगा घबराओ मत कुछ नहीं होगा हमने रात को लाश को ले जाकर जंगल में दफन कर दिया है और पुलीस यह समझती है के केशो प्लेन क्रेश में मारा गया है अगवान ने आपको भी कुछ सही वक्त भीज़ दिया वर्रह ना जाने आशा आशा तुम कुछ दिनों तक आशा से मिलने के कुशिश मत करना अरे हां मैं तो पुछना ही भूल गया तुम्हें चोट के से लगी कल राज जब केशव ने मुझे घर से भार में कालकर दर्वाजा बद कर दिया तो मैं पुलिस को बलाने के लिए भाग रहा था कि अचानक पुलिस की हीजीव से टकराकर गिर गया और भुश होगी हाँ सबही होशा है ठीक है मैं चलता हूं जी मगर याद रहे रात की बाद किसी को पता नहीं लगनी चाहिए अच्छा अब कैसी है कभी यता आपकी जी अप तो कुछ ठीक है पहले लिए मैं आपसे कुछ सवाल पूछना चाहता हूं जी पूछे आपका नाम इड्रेस 394 आदरशनगर नियू लिंक रोड अंधेरी वेस्ट पॉमबे कल रात कहां से आ रहे थे हां जी कल रात मैं अपने एक दोस से मिलकर वापस अपने घर लौट रहा था कि अचानक कुछ गुंडों ने मुझे पर हमला करते हैं मैं उसे बचने के लिए भागा और हाथी के जीव से टकरा गया पिर रात हम एक कैदी का पीछा कर रहे थे के बीच में तुम आ गया और वह हमारे हतों से निकल गया पैर तुम साइन करो जी जी देखो यहां सो डिश्चार्ज होते हैं पॉलिस्टेशन में आकर मुझे से जरूर मिलना जी अच्छा लगता है मैंने कहीं आपको देखा है मेरा नाम शोख है नाजी दिली चाहिए पूलना जरूर ठीक है मैं भी चलता हम आशा तुम आशा मार बाबुजी कहां गए है मद्रास गए है मद्रास तुम्हारे जाने के बाद इंस्पेक्टर कदम आया था मुझे लाश की शनाफ के लिए मद्रास चाने को कह रहा था मैंने उसे यह कहता है कि मैं लाश नहीं देख पाऊंगी मार बाबुजी को भेज दिया मगर तुम कहां चले गए थी अविनाज का फोन आया था वो हॉस्पिटल से बोल रहा था उसने बताया यहां से जाने के बाद वो पुलिस की जिब से टकराकर बेहोश हो गया सुबा हॉस्पिटल में होश में आते ही उसने तुमारी खैरियत पुछने के लिए फोन किया था मैंने सोचा इस से पहले वो पुलिस को यह न बता दे कि कल रात को केशव यहीं पर था और तुमारी जान लेने पर तुला हुआ था मैंने फॉरन हॉस्पिरल पहुंचकर उसको रात की सारी कहानी बता दी अब खतरे की कोई बात नहीं है अबीनाज यहां क्यों नहीं आया देखो आश्या यह बात मैंने उसे भी समझाई थी और तुमें भी समझा रहा हूँ फिलाल तुम दोनों का मिलना ठीक नहीं है हाँ और देखो मेरा यहां जाददे रुकना तुमारे लिए खतरनक साबित हो सकता है इसलिए जितनी जल्दी हो सकेगा मैं यहां से चला जाओंगा तुम अपने भविशे के बारे में सोचना शूरू कर दो हलो तुम्हारे पती का दियान दो गया इसका मुझे अफसूस है लेकिन एक बास समझ में नहीं आई तुम्हारे पती की लाश घने जंगल में कैसे बहुंचाए उसे तो मतरास के समंदर में होना चाहिए ना घर ये मेरे लिए खुशी की बात है और तुम्हारे लिए भी योगी पती के मरते ही तुम करोड़ पती बन गई हो मैं जानता हो कि ये बात तुम पुलिस को नहीं बताओगी अगर बताओगी तो तुम्हें भासी या उमर्कैर की सजा हो जाएगी और मैं भी ब्लिस को नहीं बताओगा पेरे खुले मूँ को पंद रखने के कीमत सियादा नहीं लाग रुपए हैं सिर्फ पाच्छला पैसे कब और कहा पाच्छला इसके लिए मैं फिर फूस करोगा पाच्छला पैसे कब और कहा पहुचाने हैं इसके लिए मैं फिर फूस करोगा मैंने मैंने सब कुछ सुन लिया अब क्या करें मुस्विबस से बचने के लिए तुम्हें इसकी ये बात माननी पड़ेगी सोचा था कि इशब से छुटकारा पाते ही परिशानियों का दोर खतम हो जाएगा अगर ये परिशानिया भी कैसे है साई की तरह मेरा पीछा कर रही है आखिर वह कौन हो सकता है जिसने हम दोनों को लाश दफन करते हुए देखा है मेरी तो समझ में कुछ नहीं आ रहा लेकिन कोई तो है जिसने हमें लाश को दफन करते हुए दिखा है खैर जो भी हो उसे पांच लाग रुपे देने में ही समझ दा रही है पांच लाग अब समझ में आया कि मांगने वाला पांच लाग क्यों मांग रहा है पीज़ पचेस भी तो मांग सकता था मुझे यकीन है कि पांच लाग मांगने वाला सिर्व वही हो सकता है कौन हो सकता है अभीनाश अभीनाश हाँ उसे पांच लाग की ज़रूरत था ने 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 वो ऐसा काम नहीं कर सकता जंगल में लाश तफन की गई है इसका पता हम दोनों के सिवाए अविनाश को है तुमी ने तो उसको बताया था और अब वो इस बात का फाइदा उठा रहा है लेकिन फोन पर तो उसकी आवाज नहीं लग रही थी टेलेफोन पर रुमाल रखकर आवाज बदली भी जा सकता जब नियत ही बदल नहीं तो आवाज बदलने में तुम हॉस्पिटल फोन लगाओ अभी पता चल गएगा ठीक है हलो मातमा गंदी हॉस्पिटल जर अवार्ड नमबर सुलां से मिसर अविनाश को बला देंगे वाट इसी वो तो आज दो बज़े डिश्चाज हो गया इसका मतलब भो ना हो यह काम उसी का है उससे अपने बहन की शादी के लिए पांच लाग रुपे की सक जरूरत और आज अपने जरूरत पुरी करने के लिए वो मुझे ब्लाक मेल कर रहा है जबके हकीसत यह है कि केशब का हून मैंने नहीं अविनाश ने किया है यह क्या कह रही हूं तु हाँ यह सच है केशब का हून अविनाश ने किया है अगर हून अविनाश ने किया था तो फिर तुमने उससे जुट क्यों बला था यार के अंदे कभी कभी लाठी पकड़ने के बजाए साप को पकड़ लोगे कल रात जब वो पुलीस को बलाने गया इस प्लास्ट कि गभी से जोग YOU!! हुँँँ कि खष्दक वहँanor कि भाण कि लोबुषद लोख़गे कि अपख़गे ट अजयों वुकल को पिव जो सिर्फ घट कर दो है लट में लट में लट पर हुआ लट से तुम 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 फिर वापस आ गए लगता है तुमारी भी मौत मेरे ही हाथ में लिखी अब तुम यहां से जिन्दा नहीं जाओगे अब तुम यहां से जिन्दा नहीं जाओगे पीनाश वापस आगे आए ए भगवान क्या होगा रेंकेशों कुछ करना बैठे है आपने क्या करूँ कर दो कर दो बातो ऑ्पस्त, अगीनष, अगीनष, अजग हो तो कि अग सरे लिर दो आधियो कि ब अधियो कि अऊभी अङ 하나र ow व अूर यर व य किए आ हुँ बोफ मुड़ार है जो एग दिर्वां अधु आटा रहा है हॉँआ। अजया डिर्षा कि एग एगार यह कि एगार है हम प्रस्फर खुब कि एग यह था है प।ब कि एगारा कि एगार था रहा है आज के मुख्य समाचा है, आज शाम बॉम्बे से मद्रास जाने वाले हवाई जहाद, एक रीट्वेंदी, शाम शे बचकर तीस मिनित पर मद्रास के बीस समंदर में विश्पोथ होकर गिर गई। इसी भी यात्री के बचने की कोई संभाव ना नहीं, यात्रियों के नाम इस प्रकार है, श्री रामचन्णर गोस्वामी, श्री मती सीता गोस्वामी, श्री मुकेष ठाकूर, श्री केशा नारं, श्री रामेश्वा प्रतार्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट एंजवारी, चिरिपरे ने ने काई, यह रजए जो ने काई, चिर आजवारी, चिरे आज जे आज़ाई जाज़ारी, जाज़ारी. करें। कर दो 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 अर्थर रोड जेल से एक खुखार कैदी जिसका नाम राकेश राय है जेल सोड़कर फरार हो गया है उसके पास इंस्पेक्टर का चुराया हुआ रिवालवर भी है किसी भी व्यक्ति को उस शक्त के बारे में कोई भी चांचारी मिले और इसके बाद तो मेरी कहानी में शामिल मतलब करने के बाद पुलीस को बुलाने नहीं गया था बल्के भाग екоторा और अच्छानक पुलीस की जीफ से चार बहोच हो गया और मेरी समय कहानी सुनलने के बाद उसने तुम्हें second मिल करने का प्लैन बनाया और हस्पिटल से निकलते ही तुम्हें फोन किया फोन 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 थाओ तरने की गुरबास दे उठाओ फोन अगर उसका फोन आए तो मुझे जगा देना झाओ झाओ वज्जार में पर्ला। अर्फ़ाव起ो यज्जार में? अच्छा? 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 अपरा। लु्छार? लुदार लगता है हमारी निगरानी के लिए अभिनाश ने किसी को रखा है मैं निची जागर देखता हूँ तुम यही थे दो लगता है लगता है कौन था पता नहीं भाग गया शाज उसे पता लग गया कि हमने उसे देख लिया है तुम रुपे निकालकर रूबिट आउस पहुंचो मैं तुम्हें दो बजी वही मिलूंगा पतराई पहुंचो पता है कर दो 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 अ, आइ कर सके हैं रिषय कर दो आपका दो कर दो य बुलिटा गया व उखवा चले घघिह प्रप्ट पूंट रूंग, दटी करे कि आुक बिश्ट डिंवे प्रिमी जाल प्रिमी करे आयो करे जाल करे किया बात है बैग वापस लिया है रिस्ट के उन्ट काम पर मेसेज मिला कि बैग वापस ले जाओ यहाँ पुलीस आ गई है मैं फिर फोन करूंगा ठीक क्या तुमने मैंने वहां इंस्पेक्टर कदम को देखा था और और साथ में अविनाश को गी अविनाश को इसका मतलब मे किसी ने खत्रे को दावत बत दो अब मेरी जिन्दकी में बाकी ही क्या बचा है मेरा जीना और ना जीना एक ही समान है लेकिन अविनाश को इसकी सदा मैं जहूर दोगी करें किसी नेफ दोगी ही अविनाश को अपार वह लिए टोगा है आए करेंए पार्ख में महातमा गाने के समानी पर आजाओ, तुछ गई पार्ख में में पर आजाओ, तुछ गई बैग नीचे रफ तो अब वापस जाओ बैग चुछ ऑज गई कर दो कर दो आशा थैंक यू वेरी मच अब हम मेरी बेहन की शादी हो जाए मुझे जकीन है मेरी मदद करके तुम्हें भी बहुत खुशी हुई और पिर क्यों ना हो आखिर तुम भी तुम उसे प्यार करती हो ऐसा करके तुमने अपने प्यार को नफरत की उस सरहत पर लाकर खड़ा कर द मैं तो डूबने से बचने के लिए तुम से सहारा मांग रही थी तुमने तो खंजर बनकर मेरी महबत का गला ही ताट डाला तो फिर मैं क्या करता हां भीक मैं मांगना नहीं चाहता था इसलिए मुझे तरीका स्वाल करता खेर यह पांच लग तो क्या अब तो केशर की सारी कि तुमसे शादी करके तुमें दुलन बनोगा अपनी अब वो दिन कभी नहीं आएगा मैं तुम्हें जिंदा नहीं चोड़ूँ तुम मुझे नहीं मार सकती आशा तुम मुझे मैर कती हो तुम मुझे नहीं मार सकती है मैंने आज तक बेरंग पानी से रंगीन तस्क्रे बनाने की बिवकूपी की है मगर अब नहीं करूँ अरे तुम तो केशब से भी गिरे हुए हो वो जो कुछ करता था खुलियाम करता था तुमने तुम नेरी स्पीट परवार किया है मैं तुम्हें जिंदा नहीं एक आज से इज एंगे ए स्विघ्ड अ एक बहीं है हम थाले चंड यस stan का वो घुमो एले जिनो भू़ ख negligत यदिनो इन संध पर एलो यूर्टिर मले कंडू र सिन पर वो रष्आ Пवस कर, कुमने जिने छूड़ू पर तुमने जिनो जूड़ूयश scène हे टूू जिनुमने तुम्हारी जान बचाने के लिए केशो की जान ले सकता है वो तुम्हारी जान का दुश्मन नहीं हो सकता है मुझे तो अभी एकिने आ रहे के जरूर उसका मीने का फोन होगा हलो आज रात को दस बचे वटके पुराने के लिए पर पैसे लेकर आ जाना याद रखना अकेली आना ठीक दस बचे अब वक्ता दिया है मेहनत का फाल मिलने का कहां गया क्या ढूर रही हो तुम्हारा रिवॉल्वर मेरे पास है मुझे दे दो रिवॉल्वर रखना और रिवॉल्वर चलाना दो अलग लग बाती है अब देर हो रही है चलो अब तुम्हारा रिवुल्वर रखना दो रिवॉल्वर यहां के रूप उसने तुम्हें अकेले बुलाया इसलिए तुम जाओ मगर डरना मत मैं आस पास ही रहूगा ओके मैं आस पास हम लगाओ कर दो चास पास हुआ है कर दो시 controversy यह बजयर आस पास है कर दो कर दो कर दो कर दो अप्रूप्स अप्रूब कर दो अप्रूप्स अबदान कर दो। वेल्कॉम मिजिस नारांग वेल्कॉम साइक नीचे रख तो कर अब वापस जा मुड़ कर देखने की कोशिश मत करना जार, प्यों पीचे अर्डा ओनू ढद हो कर दो झाल झाल तुम उस परिंदे की तरह बेवकुपी कर रहे हो जो तूपान से बशने के लिए अपना मू रेत में छुपा लेता है इंस्पेक्टर करवे फर्म क्राइम रांच इंस्पेक्टर कदम लालस का धुआ तुम्हारी अकल पर इतनी बुरी तरह से छागया के तुम अपने फर्म के साथ गड़ारी कर बैठी उस वर्दी का पान किया है तुमने जिस पर जनता का विश्वास और कानून की बुनियात खड़ी है अगर मेरा बस चलता तो मैं तुम्हारे माथे पर कभी ना मिटने वाली सियाई से खड़दार लिख दे तुम्हारे जैसा कोई भी पुलिस वाला बेमाने नहीं करता है अरस्वेम हम मराठा जो इमान को भगवान समझते हैं तुम के नाम पर गाली है गाली तुम ब्लैक मिल क्यों हो रही थी इसका पता दो मुझे चल जाएगा फिलाल एक मुझरिम को पना देने के जुर में मैं तुम्हें गरफ्तार करता हूँ राकेश मैं जानता हूँ तुम्हें कई चुपे हो भागने के कोशिश नहीं करना पुलिस से तुम्हें चार तुर अपने घेर रखता है याद रखो पुलिस वालों को भागे हुए कैजिसे कोई हमदर्दी नहीं होती चुप चाप अपने आपको गालों के हवारे कर दो अगर एक बार तुम्हारे जिस्क से रू निकल गई तो पच्टाने के रहे फिर वापत नहीं आएगी अटिंड गिरुमा एक दो कि अगया है कि अगया है कि तुमने मुझ्रमों के जबान खुलवाने के लिए कई बार थर्ड डिगरे का इस्तमाल किया है अब मैं तुम पर थर्ड डिगरे का इस्तमाल करूँ या तुम शराफत से बताते हो कि मिस्स नारंग को तुम ब्लैक मिल्क क्यों कर रहे हैं यह उस रात की बात है सर इस रात में मिस्स नारंग को मिस्टर नारंग की मौट की खबर दे कर पाहर में कर आए कर दो जा यह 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 यह-ई कर दो कर दो जब मुझे पता शिला कि वो लाश मिस्टर नारंग की है तब मैंने अपना फर्दा करने के बजाए मिस्स नारंग को ब्लैक मेल करना शुरू करते मैं अपने कीपर बेहर शर्मिन नहीं हूं सर्थ लामत है तुम पर पुलिस की वर्दी पर एक बद्नो माद दाख हो इस्पेक्टर जे जंगल से लाश निकालने का बंदो बस्त कर रहो इस्पेक्टर लाश पोस्त मादम के लिए बेज़ दो गरम ले चुरू सर्थ मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ मैं जानता हूँ तुम मुझसे क्या पूछना चाहते यही न कि इस पेचे तक इसमें मैं कैसे शामिल हो गया जिस रात मद्राज जाने वाला फ्लाइट क्रैश हुआ था वो सरात एक और अवरत पूलीस स्टेशन आईगी इसने मुझे बताया कि उस फ्लाइट में मिस्टु नारंग के टिकेट पर उसके पती गए है फ्लाइट क्रैश में मिस्टु नारंग के नहीं उसके पती की मौत भी वो चाहती थी कि उसके पती की लाश मिले में कोई कानून में रुकावट पैदा ना हो मैंने उसकी मदद करनी चाहिए दूसरे दिन सुबह मैं मिस्टर नारंग के खड़ गया ये देखकर हैरान हो गया कि वहाँ तो मिस्टर नारंग की फ्राइट क्रैश में मौत होने की वज़ो से शोक मनाया जा रहा है मैं सोच में पढ़ गया कि मिस्टर नारंग तो मदरास गया नहीं तो फिर गया कहाँ ये देखकर तो मैं और भी हैरान रह गया कि राकेश जो कि एक जेल से भागा हुआ कैदी है, वो भी वहां मौझूदू मुझे कैसे इंट्रस्टिक लगा है उस दिन के बाद मैंने नारंग के घर के निगरानी शुरू कर दो लेकिन एक दिन रागिश न मुझे देख दिया उसके बाद मैंने फोन टैब करना शुरू जिसने मुझे पता चला कि वोई मिसस नारंग को ब्लेकमेल कर रहा है सर, ब्लेकमेलर का तो पता चल गया बगा नारंग का खातल किस ने किया चलो नारंग के ख़र चलते यस सर तुम दोनों उपर जाओ, तुम लोग उदर देखो मुझे तु यकिन ही नहीं यादा कि हमारी बेटिया ऐसा काम कर सकती है हमने भी तो अपनी बेटी को उस दिन यहीं जिन्दा दफन कर गिया थ जिस दिन वो हमसे कह रही थी मुझे यहां से ले चलिए यहां मेरा दम घुट रहा है हाँ इस जैसे की केशय उसे छोड़ न दे हमने उसके एक न सुनी तुम ठीक कहती है जब तक माबाब बेटियों को बोच समझ कर कंधे से चटकते रहेंगे तब तक इसी तरह के जान लेवा हास्ते होते रहेंगे जब तक माबाब तक रहेंगे जो चुप रहेगी जबाने खंजर लहू पुकारेगा आस्ती का सर पोस्ट माटम की रिपोर्ट आ गई है सब लोगों को बाहर ले आप सर पोस्ट माटम की रिपोर्ट पढ़ते ही मुझे पता चला आए ये कातिल कौन है कातिल मैं हूँ तुम तुम कौन हूँ मेरा नाम अविनाश है नारंग का खून मैंने किया है ये छूट पोल रहा है इंस्पेक्टर सहाब खून मैंने किया है क्योंकि वो एक शक्की और बेरहम इंसान था अगर मैं उससे नहीं मारती तो वो मुझे मार डालता है आप इसकी बातों का यकिन मत कीजिए ये लो कुथी सुलचते सुलचते फिर एक बार उलच गए लाशिक और खून का दावा करने वाले ये दो सर्थ मुझे लगता है ये खून अबिनाश ने किया है क्यों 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 कि मैंने इसे हॉस्पिटल में कहा था कि डिश्चार्ज होते ही पुलिस्टेशन आके मिलना बगर ये नहीं आया है हाँ तो मिस्टर अबिनाश आप मुझे ये बताईए के खून आपने किस अध्यार से क्या रहा है चाकू से दार्स राइट नारंगा खून चाकू से हुआ मगर तुमने चाकू कहा मारा था जी पेट में पेट में चाकू मारा था लीकिन केशव की मौत तो गला काटने से इसका मतलब ये खून तुमने भी नहीं किया है और मैं आज तक तुमें बचाने के लिए खून का इल्जाम अपने सर ले रही थी तो खून तुमने भी नहीं किया और मैं आज तक तुमें बचाने के लिए इल्जाम अपने सर पर लेता रहा है खून तुमने भी नहीं किया मैंने भी नहीं किया तो फिर कातिल कौन हो सकता है कातिल वही है जिसने खुन भी किया और चुप रहकर पुरा तमाशा भी दे नहीं सर्थ मैं खुनी नहीं मैंने कब कहा कि तुमने खुनी वही है जिसके उंग्लियों के निशान इस चाप उपर इंस्पेक्टर कीर्टी रावल इस चाकूपर मस्टर राकेश के उंग्लियों के निशान मस्टर राकेश ये खून तुम ने किया है हाँ इंस्पेक्टर ये खून मैंने किया है कि नारंग ने जिन्देगी में जितनी दौलत कमाई उससे कई ज्यादा लोगों की नफ्रत कमाई हर खुबसरत औरत का शिकार करना उस वेशी दरिंदे की आदत बन गए थी जिस पर उसका दिल आ जाए मेरी बीवी मॉनिका मशूर मॉडल थी वो नारंग के हाँ मॉडलिंग करती थी करता हुई वो ने जाए जई करता है प्रुबसर मॉनिका झाल पन्य करता है आज तुम बहुत खुब्सूरत लग रही है थांक यू आज मैं तुम्हारी ऐसी तस्वीर उतारना चाहता हूँ जो हजारों साल पहले उस वक्त ली गई थी जब लोगोंने कपड़े पहना नहीं सिखा कैमरा मेरा दिल होगा और तुम धड़कन बनकर मेरी सांस उसे प्रतरा है मिस्टर नारेंग, how dare you आपकी हिम्मत के से मुझसे इस तरह बात करने की आप अच्छे तरह जानते कि मैं एक शादिशुदा और एक शरिफ लड़की मूँ So what, ये तो और भी अच्छी बात है जिस तरह पानी पर लिखा फॉरण मिट जाता है उसी तरह अगर कभी कभार मैं तुम से होकर गुजर जाऊंगा तो किसी को पता भी नहीं चलेगा और तुमारा बैंक बैलन्स भी पढ़ता रहे मैं मॉडलिंग बैंक बैलन्स के लिए नहीं करती मेरे पती की इतनी इंकम है कि अगर मैं मॉडलिंग ना भी करूँ तो कोई स्वाच नहीं पढ़ता ऐसा तुम उसकी इज़त रखने के लिए कह रहे हो अगर उसकी इंकम अच्छी होती तो शादी के इतने दिनों बाद भी उसने तुम्हारी गोद क्यों नहीं भरी सिरफ इसलिए कि कहीं मा बनकर तुम्हारा ये उसन ढल न जाए और उसकी चलती फिरती दुकान को ताला न लग जाए अरे तुम क्या जालो मेरे राकेश की सोच और सूरत दोनों देवताओं जैसी है कि मेरी सूरत पर दौलत कर नकाब चुड़ा है और दौलत से खुबसूरत तो भगवान का चेरा भी नहीं होता फिर दूब क्या चीज़ है और कि आसिजसे, कि अजुटारी कि अजुटारी कि अजुटारी कर दो थे ह। जासमने जिस ते मैं जान। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि इन्हें मैं तेरे आंचे है अगे करें तो इस तुन्या तो क्या है तेरा पती भी जंदगी भार तुझसे नफ्रत करेंगा थेघेड़। च्ज़अीक, स्ट्पश क्षिख तो मोनिका, मोनिका, मोनिका... किसने किया यह? किसने किया!! किस师os.. वोर वे नामा ही? मोनिका, मोनिका मोनिका किशाओ, किशाओ जज साब मैंने ही पोन पर पुलीस को ये खबर दी थी कि राकेश ने अपनी पत्म कर दिया क्योंकि जिस वक्त फुन हुआ उस वक्त में वह मौझूद था और मेरी मौझूद्गी का कारण ये था कि मॉनीका मुझसे प्यार कर दी और राकेश को इस बात का शक हो गया था मोनिका मुझसे इसलिए प्यार करने लगी थी क्योंकि राकेश मोनिका को अपनी पत्ती नहीं बलकि पैसा कमाने वाली एक मशीन समझता था उसकी बेवफाई का एक और खारण था मोनिका माँ बनना चाहती थी लेकिन राकेश जानता था कि माँ बनते ही मोनिका का मॉडलिंग कैरियर खक्त हो जाएगा और पैसा कमाने वाली मशीन में जग लग जाएगा राकेश की गहर हादरी में में मोनिका से मिलने लगा उस दिन मोनिका ने ये कहकर मجھे अपने घर बुलाया के राकेश दो-तीन दिन के लिए बाहर गए हैं हम दोनों बेडरूम में थे अचानक राकेश वहां पहुंचा हम दोनों को ऐसी हालत में देखकर ये बरदाश्ट नहीं कर सका और इसमें कोली चला दी ये मुझे और मोनिका दोनों को मार देना चाहता था नारंग की जुटी गवाई ने मुझे मेरी ही पतनी मौनिका के कतल के azom में उम्रकैद की सजा दिला दी मैं एक साल तक जिल से भागने का इंतजार करता रहा एक दिन मुझे ऑगने का मौक और मैं इंतकाम के आग में जलता हुआ सिदै नारंग के घर पहुंच गया प्रिम न हो गुरी जह एल जही है बतल जही है इंट पर प्रिक्राओ का आप प्रिक्राओ यह हुष है में लुष हुष है इंव इंड पो डंव तुम फिर वापस आ गए लगता है तुमारी भी मौत मेरे ही हाथ पुलिए अब तुम यहां से जिन्दा नहीं जाओगे हुई झाल हुई झाल हुई झाल हुआ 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 है हुआ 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 हु नारंग का खून करने के बाद मुझी पता चला कि उस एक साल में नारंगने शादी कर하신 अगर इस बातिका पता मुझे पहले चल गहा है तो रखे में नारंग कभी नहीं करत потр क्योंकि गुनेगा नारंग था और सजा मैंने नारंग के साथसाथ उसकी बे गुनाब पत्नी को भी दे देदी आशा को नारंग के लाज चुपाते देखकर मुझे कुछ शक्सा हुआ मैंने ही कुछ दिनों के लिए आशा और अविनाश को एक दूसरे से मिलने के लिए मना किया क्योंकि अगर ये दोनों मिल जाते तो जाहर हो जाता कि इन दोनों में से नारंगा खुन किसी ने नहीं किया है और इनका शक सिर्फ मुझ पर जाता है मैं बाहर जाता तो पुलीस मुझे पकड़ लेती सब कुछ आसाने से निपट गया था अगर ये आदम हमें ब्लैक मिल नहीं करता आपकी पुलीस मुझे कभी पगड़ नहीं सब्सक्राकेश हमारे पुलीस इतने बेवकूफ नहीं है और एरकाइन इंफरमेशन इस चाकू नकली है और इस चाकू पर तुम्हारी उंगलें के निशान नहीं है मुझे पहले से तुम पर शक था क्योंकि मैंने तुम्हारे पाइल पड़ी और मुझे इस बात का पता चल चुका था कि मैं इस तुम्हें नारंग की गवाई की वजह से तुम्हें सजा में लिये और इसलिए मैंने यह तुका फेंगा जो तीर बनकर सीधान दिशाने पर लगा है और तुम्हें अपना जर्म को खुब कर लिया है आज है कि दो कुझ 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 झाल झाल